Hello Friends, आज हम लेकर आए हैं एक ऐसे प्रोड़क्ट जो देखने में काफी मज़ेदार है तो इसका फटाफट से अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं स्वागत है आप सभी का Take Arion चैनल पर Alexa Echo.5th Generation की अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं जो मैंने Amazon से परचेस किया है Echo.5th Gen एक बहतरीन स्मार्ट स्पीकर है जो किफायती और उप्योग में आसान है इसमें एक स्लीक डिजाइन, बहतर आउडियो और नए फीचर्स जैसे टैप, जेस्चर और मेश नेट्वरकिंग है सबसे पहले मैं इसे अन्बॉक्स कर देता हूँ इसकी पैकेजिंग मुझे बहुत बढ़िया लगा जो हमेशा से Amazon ने पैकेजिंग पर ध्यान रखा है इस बॉक्स में तीन चीजे प्राप्थ हुए हैं, अलेक्स स्पीकर, चारजर और कुछ डॉक्योमेंटेशन पेपर, जो मुझे इंस्टॉल करने में मदद करेगा मैं बटा दू आपको अलेक्स को यूज करने के लिए आपको इसे चारजर से कनेक्ट रखने होंगे इसमें रीचारजबल की सुविधा नहीं दे रखी है सेट अप करने से पहले आईए इसके फीचर्स के बारे में जान लेते हैं एलेक्स के साथ वॉयस कंट्रोल, अमजोन म्यूजिक, स्पोर्टिफाई, अपल म्यूजिक और अन्य स्ट्रीमिंग सेवाओं से संगीट प्लेबैक कर सकते हैं इसके साथ ही साथ स्मार्ट होम कंट्रोल, दिनचरिया, अलार्म और टाइमर्स माचार, मौसम और खेल अपडेट गेम्स और अन्य एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते हैं एको डॉट पांच एट जैन की क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है और यह वोयस कमांड को बहुत अच्छी तरह से समझता है यह आपके घर को स्मार्ट बनाने के लिए एक बहुत अच्छा डिवाइस है साउंड क्वालिटी पिछली PD की तुलना में काफी भेतर है जिसमें डीप बेस और क्लियर साउंड है टैप जेस्चर स्पीकर को कंट्रोल करने का एक सुविधाजन तरीका है जैसे कि संगीत को रोखना और चलाना या ट्राक छोड़ना एको को सेट अप करने के लिए प्ले स्टोर से अलेक्सा आप को इनस्टॉल करें और लोगिन करें लोगिन के बाद दिये जा रहें इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें एलेक्स अप के अंदर आपको नीचे स्लाइड में पांच आप्शन देखने को मिलेगा जिसमें से आपको डिवाइसेज में क्लिक करें उसके बाद उपर के राइट साइड में प्लास आइकन दिखेगा उसपे क्लिक करके एड डिवाइस पर क्लिक करें मेजन एको पर क्लिक करें उसके बाद पहला वाला आप्शन पर क्लिक करें अपसे आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपके डिवाइस के नीचे ओरेंज लाइट ब्लिंक हो रहा है अगर यदी नहीं हो रहा है तो आपको वॉल्यूम प्लस एंड माइनस वाले बटन को एक साथ तीन सेकंड तक प्रेस करके रखें प्रेस के बाद लाइट ब्लिंक होता दिखने लगेगा उसके बाद आपका डिवाइस पेर होने के लिए तैयार है सर्चिंग डिवाइस के बाद आपके कुछ पर्मिशन पूछा जाएगा आप एगरी एंड कंटिन्यू पर क्लिक करें अपने फोन में ब्लूटूथ न रखें अगेन आपके फोन में सर्चिंग होता दिखेगा उसके बाद आपका डिवाइस सेट आप के लिए तैयार हो जाएगा अब आप अपने फोन में हॉटसपॉट को आउन कर देटा की डिवाइस कनेक्ट हो सकें Connecting के बाद आपके सामने इस तरह इंटरफेस होगा आपको अपना भाशा सेलेक्ट करे इसके बाद आप Alexa को कहा रख कर यूज करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करे जैसे कि आपको बहुत सारा आप्षन दिख रहा होगा Kitchen Bedroom आप जहां रखना चाहते हैं वो जगह सेलेक्ट कर ले Voice ID आप्षन से आप स्क्रीन पर लिखे फ्रेज को बोल कर Command दे अब आपका डेवाइस यूज करने के लिए तयार है आप अपने फोन से Alex पर ओपन करके कुछ सेटिंग कर सकते हैं Alex एप पर फेवरिट लिस्ट डेवाइस का नाम लिखा दिखेगा Simply उस क्लिक करके इस तरह सेटिंग्स को देख सकते हैं आपका तरह सकते हैं Alexa अब एक मौसम कैसा है अलक्सा कोई मज़िदार जॉप सुनाओ एक आदमी से जब पूछा गया कि भाई अब बैंक में क्यों सो रहे हो तो उसने जवाब दिया मुझे बताया गया है कि यहां सोने पर लोन मिलता है अलक्सा कोई पराग पर लोन मिलता है Alexa, next प्लेकरू. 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 कर दो कर दो कर दो आलेकस से किसी भी प्रकार की कोई समस्या आती है तो आप आलेकस से कमांड दे कर ठीक करा सकते हैं जैसे कभी आलेकस की वॉइस स्पीड हो जाती है तो आलेकस को धीरे बोलने की कमांड दे आशा करता हूँ ये डिवाइस आपको पसंद आया होगा इसको आप मेरे डिस्क्रिप्शन पर दिये गए लिंक से परचेस कर सकते हैं वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करे ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके धन्यवाद जय हिंद